जय श्री कृष्णा। GEETADHAMGURUKUL में कक्षा सात का फिर से स्वागत। और कक्षा सात लेसन नंबर दस पाठ दस अपूर्व अनुभव। क्या है? अपूर्व अनुभव। और डेट ग्यारह बारह बीस बीस। कृपया ध्यान से देंगे कक्षा सात के विद्यार्थियों। इसमें कुछ पार्ट कम कर दिए गए, जैसे नौवां पार्ट था उसको कम कर दिया गया है, इसलिए उसको मैंने छोड़ दिया है। आपको सीधा दसवां पार्ट पढ़ना है और कुछ और भी पार्ट कम किए गए, ऑटोमेटिकली आपका आगे नहीं पढ़ाए जाएंगे। जो जो पार्ट पढ़ाए जाए वो कहाँ करते रहना है। ठीक है, आपका फिफ्टी परसेंट कोर्स काम किया गया है। जब तक स्कूलें नहीं खुलती है आपको ऑनलाइन में पूरा ध्यान देना है। सभा देखो, ये एक पाठ का है जो एक शीर्षक संस्मरण है कि इस संस्मरण में एक ते, तेत्सुको कुरियानी की एक लड़की और तोतो चांद के साहस और आत्मीयता का रोचक वर्णन किया गया। साहस, शक्ति, ताकत की एक रोचक क्या किया गया, वर्णन किया गया है। अब सभागार में शिविर लगने के दो दिन बाद तोतो चांद के लिए एक बड़ा साहस करने का दिन आया। क्या आया? एक बड़ा साहस करने का, हिम्मत करने का दिन आया। क्या आया? क्या आया? हिम्मत करने का दिन आया। साहस का मतलब और क्या होता है? हिम्मत। और शिविर का मतलब होता है कैंप। क्या होता है? शिविर में दो दिन बाद तोतो और चांद के लिए एक बड़ा साहस करने का दिन आया। यानी हिम्मत करने का दिन आया। इस दिन उसे यासुकी चांद से मिलना था। क्या करना था? यासुकी चांद से मिलना था। किसको मिलना था? तोतो चांद को। तोतो चांद को। इस भेद का पता न हो तो तोतो चांद के माता पिता को था। क्या न तो उसके तोतो चांद के माता पिता को था, नहीं यासुकी चांद के। किसके? उनके यासुकी चांद और तोतो के माता पिता को इस चीज़ के बारे में पता नहीं था। क्या नहीं था? भेद नहीं पता, मालूम नहीं था। या रहस्य, भेद का मतलब रहस्य, रहस्य मालूम नहीं था। उसने यासुकी चांद को अपने पेड़ पर चढ़ने का न्योता दिया। किसको दिया? यासुकी चांद को। किसको दिया? यासुकी चांद को।
किसने दिया? तोतो चाँद ने। किसने दिया? तोतो चाँद ने। तो मो ए में ये हर एक बच्चा बाग में एक एक पेड़ को अपने खुद के चढ़ने का पेड़ मानता था। तोमो एक जगह का नाम है और हर बच्चा एक एक पेड़ को क्या मानता? अपने खुद के चढ़ने का पेड़ मानता था। तोतो चाँद का पेड़ मैदान के बाहरी हिस्से में कहाँ था? मैदान के बाहरी हिस्से में था। कुहो कुहो ने बुत्सु जाने वाली सड़क के पास था। एक कुहो नो बुत्सु नाम की कोई सड़क है, उसके पास में जाने वाली सड़क के पास में था। क्या नाम था? उसके पास में था। पे बड़ा सा पेड़ था। क्या था? बड़ा सा पेड़ था। उसका चढ़ने जाओ, उसका चढ़ने जाओ तो पैर फिसले फिसल जाते। उस पर अगर चढ़ने जाओ तो क्या होता है? पैर फिसलने फिसल फिसल जाते, पैर फिसल जाते। यानी कहने का मतलब चिकना था, इसलिए उस पर चढ़ा नहीं जाता। पर ठीक से चढ़ने पर जमीन से कोई छः फुट की ऊंचाई पर एक द्विशाखा तक पहुँच जा सकता था। द्विशाखा, एक शाखा दूसरी शाखा पंडित वहाँ तक पहुँचे जाता था। शाखा का मतलब होता है टहनिया। क्या होता है? टहनिया होती है। शाखा क्या होता है? टहनिया होती है। बिल्कुल किसी झूले सी आरामदेह जगह थी। क्या थी? बिल्कुल एक झूले की तरह बिल्कुल आरामदेह जगह थी। ये तोतो चाँद अक्सर खाने की छुट्टियों के क्या करते? खाने की छुट्टियों का समय या स्कूल के बाद समय या स्कूल के बाद ऊपर चढ़ी मिलती। कौन मिलती? वो तोतो चाँद स्कूल के बाद ऊपर चढ़ी मिलती। वहाँ से वे सामने दूर तक ऊपर आकाश को या नीचे सड़क पर चलते लोगों को देखा करती थी। कौन देखा करती थी? तोतो चाँद। बच्चे अपने अपने पेड़ को निजी संपत्ति मानते थे, अपनी खुद की संपत्ति मानते थे। किसी दूसरे के पेड़ पर चढ़ना हो तो उससे पहले पूरी शिष्टता से माफ़ी माफ़ कीजिए, क्या मैं अंदर आ जाऊं, वो पूछते थे। सबसे शिष्टता से पूछते थे, यानी बड़ी तरीके से। शिष्टता का मतलब क्या होता है? सभ्यता। क्या होता है? सभ्यता से वो पूछते थे कि क्या मैं अंदर आ जाऊं और अंदर आ जाऊं, पूछना पड़ता था। क्या करना पड़ता था? पूछना पड़ता था।
यासुकी चान को पोलियो था। क्या था यासुकी चान को? पोलियो था। इसलिए वे वह न तो किसी पेड़ पर चढ़ पाता था और न ही किसी पेड़ को निजी संपत्ति मानता था। क्योंकि वो चढ़ नहीं पाता, इसलिए वो अपने पेड़ को निजी संपत्ति भी नहीं मानता था। अतः तो चाँद ने उसे अपने पेड़ पर आमंत्रित किया। किस पे किया? अपने पेड़ पे आमंत्रित किया। किसने? तो तो तोतो चाँद ने। किसको? यासुकी चाँद को किया। बोली किसको था? यासुकी चाँद को था। और आमंत्रित किसने किया? तोतो चाँद ने किया। किसको किया? यासुकी चाँद को किया, क्योंकि अपने पेड़ पर चढ़ने के लिए। ठीक है, तो तोतो चाँद उसे अपने पेड़ पर आमंत्रित किया, यानी पेड़ पर चढ़ने के लिए आमंत्रित किया। क्या किया? आमंत्रित किया। पर ये बात उन्होंने किसी से नहीं कही। ये बात उसने क्यों की? अगर वे सुनते तो ज़रूर डांटते। इसलिए नहीं कही कि अगर वो सुनते तो ज़रूर डांटते। घर से निकलते समय तोतो चाँद ने माँ से कहा कि वे यासुकी चाँद के घर डेनेन चोपू जा रही है। क्या जा रही है? डेनेन चोपू जा रही है। क्या जा रही है? डेनेन चोपू को जगह का नाम है, वहाँ जा रही है। चूँकि वे झूठ बोल रही थी, क्योंकि वो चूँकि वे झूठ इसलिए कि उसकी उसने माँ की आंखों में नहीं झांका। क्या किया? उसकी माँ की आंखों में नहीं झांका, देखा नहीं उसकी माँ को आंसू आंसू में। वह अपनी नज़रें जूतों के फीतों पर गड़ाए हुए रही, गड़ाए रही और रोकी उसके पीछे पीछे स्टेशन तक आया। कहाँ तक आया? स्टेशन तक आया। और जाने से पहले उसे सच बताए बिना तोतो चाँद से रहा नहीं गया। क्या उसको सच वास्तविक बताए बगैर तोतो चाँद से रहा नहीं गया। मैं यासुकी चाँद को अपने पेड़ पर चढ़ने चढ़ने देने वाली हूँ। क्या कहा है कि मैं यासुकी चाँद को अपने पेड़ पर चढ़ने देने वाली हूँ। भाई मैं मेरे पेड़ पर उसको चढ़ाऊंगी। तो उसने बताया। तब तोतो चाँद स्कूल पहुंची तो रेल पास उसके गले के आसपास हवा में उड़ रहा था। उसका रेल पास कहाँ उड़ रहा था? उसके गले में हवा में आसपास उड़ रहा था। यासुकी चाँद ने उसे मैदान में क्यारियों के पास मिला। कहाँ मिला? क्यारियों के पास। गर्मी की छुट्टियों के कारण सब सूना पड़ा था। क्या पड़ा था? गर्मी की छुट्टियों के कारण सब सूना था। यासुकी चाँद उससे से कुल जमा एक ही वर्ष बड़ा था। यासुकी चाँद क्या था? एक साल ही बड़ा था, पर तोतो चाँद को वह अपने से बहुत बड़ा लगता था। तोतो चाँद क्या लगता? बहुत ही बड़ा लगता था।
जैसे ही यासुकी चाँद ने तोतो चाँद को देखा, वे पैर घसीटता हुआ उसकी ओर बढ़ा। क्या घसीटता हुआ? पैर घसीटता हुआ यानी खींचता हुआ उसकी तरफ़ बढ़ा और उसके हाथ अपनी चाल को स्थिर करने के लिए दोनों ओर फैले हुए थे। उनके हाथ क्या थे? उनको इस चाल को स्थिर करने के लिए दोनों ओर फैले हुए थे। तोतो चाँद उत्तेजित था। क्या था? उत्तेजित था। क्या था? उत्तेजित था। तोतो चाँद क्या था? तो उत्तेजित था। और वे दोनों आज कुछ ऐसा करने वाले थे जिसका भेद किसी को भी पता नहीं था। जिसका भेद यानी किसी को भी मालूम नहीं था। क्या नहीं था? भेद मालूम नहीं, भेद का मतलब रहस्य, रहस्य किसी को भी मालूम नहीं था। वे उल्लास से ठिठिया कर हंसने लगे, खुशी से। उल्लास का मतलब क्या होता है? खुशी से, जो जोश या खुशी से ठिठिया करके हंसने लगे। क्या करने लगे? जोर जोर से हंसने लगे, खिलखिला कर। ठिठिया का मतलब क्या? खिला कर हंसने लगे। यासुकी चाँद भी हंसने लगा। जय श्री कृष्णा। नेक्स्ट मैं कल पढ़ाऊंगा आपको।